आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पत्ता गोभी की ऐसी सब्ज़ी जो हो एकदम मटर पनीर की टक्कर की। बनाने में बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अपने पत्ता गोभी की सूखी सब्ज़ी तो बहुत बार बनाई होगी, एक बार मेरे कहने से ये पत्ता गोभी की पनीर जैसी सब्ज़ी बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सरोज, आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने गैस पर पानी रखा है। पानी में सबसे पहले हम दो टमाटर डालेंगे, साथ ही हम डाल देंगे तीन प्याज। मैंने छोटे साइज़ का प्याज लिया है। पत्ता गोभी को मैंने बीच से दो टुकड़ों में काट लिया है, आप चाहें तो चार टुकड़ों में काट सकते हैं। यहीं पर डाल देंगे हम हरा मटर, फ्रेश हरा मटर। अब इसे हम उबालेंगे। यहीं पर हम पैन को कवर कर देंगे और सात से आठ मिनट उबालेंगे। बीच में अगर चेक कर लेंगे तो यहाँ मैंने चार मिनट बाद ढक्कन हटाया है। पत्ता गोभी को हम पलट देंगे ताकि दोनों साइड अच्छे से ये पक जाए। ये देखिए मैंने पत्ता गोभी को पलट दिया है। फिर से पैन को कवर करेंगे और तीन से चार मिनट और पकाएंगे। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। मैंने फ्लेम को लो कर दिया है। अब सारी Sabjio को हम छान करके निकाल लेंगे इसमें से। इसमें का जो पानी है निचोड़ते हुए पत्ता गोभी जो है बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। ऐसे हम सारी Sabjio को छान करके निकाल लेंगे। ये देखिए पत्ता गोभी जो है बहुत ही अच्छे से पक चुका है। इसी तरह हम सारी सब्जियां छान कर निकाल लिया है मैंने। अब इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद इसको हम ग्राइंड करेंगे। यहाँ मैंने मटर को भी निकाल लिया है तो ठंडा होने देते हैं। ये देखिए लमसम दस से बारह मिनट हो चुके हैं, सब्जियाँ जो है ठंडा हो चुकी हैं। यहाँ पर टमाटर के हम छिलके उतार लेंगे। टमाटर बहुत ही अच्छे से उबल चुके हैं, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं छिलके। ये देखिए मैंने टमाटर को छील दिया है। इसमें हम प्याज डाल देंगे और इसका हम पेस्ट बनाएंगे। यहाँ मैंने दो ग्राइंडिंग जार लिया है। अब गोभी को हम थोड़े छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे ताकि पीसने में आसानी हो। ग्राइंडिंग जार में डालते जाएंगे। यहाँ मैंने सारे पत्ते गोभी को काट लिया है। अब एक साथ डाल देंगे हम सारे पत्ते गोभी को। अब साथ ही इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच के आसपास मलाई, दूध जो दूध की साली होती है वही है। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा दही डाल सकते हैं। मैंने दो तीन चम्मच दूध डाला है ताकि पानी ना डालना पड़े पीसते समय। अब दोनों को हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए पत्ता गोभी जो बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो चुका है और ये टमाटर और प्याज का पेस्ट है, इसे साइड में रखेंगे। पत्ता गोभी के पेस्ट को एक हम बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। इसमें अब कुछ मसाले ऐड करेंगे।
यहाँ मैंने पहले सबसे पहले लिया है बेसन आधा कप के आसपास, ताकि हम जब जमाए अपने सब्जी को अच्छे से सेट हो जाए। यहीं पर डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक, साथ ही में डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। बहुत ही कम डालना है, थोड़ा थोड़ा हमें। पानी डालेंगे थोड़ा सा, मिला लेंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने अच्छे से फेंट लिया है। फेंटने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी अच्छे से हम मिला लेंगे। हमारे यहाँ जो पेस्ट है तैयार हो चुका है। एक स्टील की थाली लेंगे, इसमें थोड़ा सा हम तेल लगा देंगे ताकि जब हम इसमें बेटर लगाए तो चिपके ना और आसानी से निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने सारे बेटर को डाल दिया है थाली में। अब इसको फैला देंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने अच्छे से इसको फैला दिया है। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो मैंने गैस पे पानी रखा है गर्म होने के लिए, पानी उबल रहा है। यहीं पर रख देंगे अपना हम पत्ते गोभी वाला बेटर। इसको हम 10 से 12 मिनट के लिए उबालेंगे। चेक कर लेंगे। जब आप चेक करें हाथों में नहीं चिपक रहा है, मतलब हमारा जो बेटर है तैयार हो चुका है। अगर आपके हाथों में चिपक रहा है तो 3-4 मिनट और उबाल लें। चम्मच या चाकू की मदद से चेक करें, देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, मतलब हमारा जो बेटर है तैयार हो चुका है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए मसाला तैयार करते हैं। तो मसाला के लिए मैंने यहाँ पे कटोरी लिया है, उसमें हम लेंगे 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच से कम काली मिर्च, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ ही में डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर तीखा वाला मैंने लिया है। मैंने 2 छोटा चम्मच लिया है, बड़ा चम्मच है तो 1 चम्मच लिया, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब थोड़ा पानी डाल के इसका हम घोल बनाएंगे ताकि मसाले अच्छे से फूल जाए। ये देखिए मैंने मसाला को तैयार कर लिया है, अच्छे से घोल लिया है। तो मसाला हमारा तैयार है। तो गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस मैंने कढ़ाई रखा है, उसमें हम 2 चम्मच ऑयल डालेंगे। जैसे हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैंने लिया है जीरा, काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, 2 छोटी इलायची डाल देंगे। जैसे मसाले थोड़े चटक जाएंगे सूखी लाल मिर्च डालेंगे 2-3। यहीं पर डाल देंगे अपना हम मसाला का पेस्ट जो मैंने बना के रखा था, ये मैंने डाल दिया है। अब इसे एक बार मिला लेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम भून लेंगे थोड़ी देर।
यहीं पर डाल देंगे हम एक चम्मच मलाई ताकि क्रीमी टेक्सचर आए। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा दही डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। और मिला लेंगे। दस से पंद्रह सेकेंड भूनने के बाद हम डालेंगे अपना टमाटर और प्याज का पेस्ट। अब दोनों मसालों को अच्छे से हम भूनेंगे। ये देखिए मसाले जो बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं। यहीं पर डाल देंगे अपना हरा मटर। अब इसको भी पकाएंगे हम। साथ ही में डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। ध्यान रहे हमने पहले नमक डाला है अपने बैटर में, उसी सब डाले। थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डाल देंगे, मिला लेंगे। थोड़ी देर और पकाएंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारा जो टमाटर प्याज है पहले से पका हुआ है तो ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए हमारा मसाला जो है तैयार हो चुका है। अब इसमें क्या करेंगे, पानी ऐड करेंगे। आप अपनी ग्रेवी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ मैंने पानी डाल दिया है। अब ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे। जब तक ग्रेवी में उबाल आता है, चलिए अपना देखते हैं डो को जो मैंने रखा था सेट होने के लिए। ये देखिए बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। इसको हम चाकू की मदद से काट लेंगे, अपने हिसाब से छोटा बड़ा पीस काट सकते हैं। ये देखिए मैंने पनीर साइज के छोटे छोटे पीसेस काट लिया है। ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। चाकू की मदद से इसको हम नीचे से ऊपर की तरफ खींचेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारे पीसेस जो है निकल कर तैयार हो चुके हैं। इसी तरह हम सारे निकाल लेंगे। ये देखिए आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी लगता है। यहाँ पर मैंने सारे निकाल लिए। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। ग्रेवी में बहुत ही अच्छा उबाल आ चुका है और मैंने दो तीन मिनट पका लिया था ग्रेवी में उबाल आने के बाद। यहीं पर डाल देंगे अपना हम पत्ता गोभी का जो पनीर जैसा है वो डालेंगे। ये देखिए मैंने डाल दिया है। अब इसको हम डालने के बाद हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, सिर्फ दो से तीन मिनट पकाएंगे। ये देखने में बहुत ही सुंदर लगती है, ऐसा लगता है कि पनीर की सब्जी जैसे आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसको हम दो तीन मिनट और पका लेंगे ढक करके। ये देखिए तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी पत्ता गोभी की सब्जी पनीर की टक्कर के। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है दिखने में। तो चलिए अब इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हरा धनिया डालेंगे। गैस को यहाँ भी हम बंद कर देंगे।
ढक कर के दो से तीन मिनट छोड़ देंगे। दो तीन बाद हम इसे सर्व करेंगे रोटी पराठे चावल के साथ। ये देखिए, कोई कह ही नहीं सकता कि पत्ता गोभी की सब्ज़ी है, लग रही है एकदम पनीर जैसी। बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होती है और खाने में उतना ही टेस्टी है। तो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो आप इस पत्ता गोभी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, वो भी फ्री में। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।